बहुत सारे ऐसे किसान होते हैं, हो सकता है आप भी उन्हीं में से एक हों, जो गेहूँ के साथ साथ सरसों की फसल को भी चाहते हैं और इसी चाहत के चलते वो गेहूँ में खेत के मेड़ के किनारों पर सरसों की फसल की बुआई कर देते हैं। लेकिन जब उनके गेहूँ के खेत में खरपतवार उगते हैं और जब वे खरपतवार नाशी दवाओं का प्रयोग करते हैं तो किसान के सरसों रूपी फलते फूलते अरमान को ये खरपतवार नाशी दवाएँ झुलसा करके नष्ट कर देती हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊँगा कि आपको कौन सी दवा का प्रयोग करना है, कैसे छिड़काव करना है जिससे आपके खरपतवार नष्ट हो जाएँ और आपके सरसों की फसल भी बच जाए। तो पूरी जानकारी के लिए आप मेरे साथ बने रहिए। मैं हूँ आपके साथ संजीव शंकर तिवारी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल क्रिएटिव साइंस में। अगर आपके खेत में सिर्फ संकरी पत्ती के खरपतवार, फलारिस माइनर, अवेना फातुआ, जिसे आप बजरी या फिर पर्वतीय जौ कहते हैं, अगर यही हैं तो आपके खेत के मेढ़ों के किनारों पर बोई हुई सरसों को बचाना बहुत आसान है। ऐसी स्थिति में आपको clodinafop propargyl 15 परसेंट पोर्टेबल पाउडर का छिड़काव एक साथ रूप से कर देना है। खेत के खरपतवार 15 से 20 दिन में नियंत्रित हो जाएँगे, खत्म हो जाएँगे और आपकी सरसों की फसल सुरक्षित बच जाएगी। अगर आपके खेत में संकरी पत्ती व चौड़ी पत्ती दोनों ही प्रकार के खरपतवार उगे हुए हैं तो किनारों पर बोई सरसों को बचाने के लिए थोड़ा ध्यान व धैर्य से दवा का छिड़काव करना होगा। ऐसी स्थिति में आपको clodinafop propargyl में बिना 2,4-D या Metsulfuron मिलाए एक नाजल पूरे सरसों पर छिड़काव कर देना है। दूसरे नाजल से आपको 2,4-D या Metsulfuron मिलाना है, जिससे खेत में उगे हुए चौड़ी पत्ती के खरपतवार नष्ट हो जाएँगे। लेकिन याद रखना है कि जब आप 2,4-D या फिर Metsulfuron clodinafop propargyl में मिक्स कर लें, तब की दवाएँ आपके सरसों की फसल पर ना पड़े, यानी कि एक नाजल जो छिड़काव कर दिया है वहाँ पर दोहरा छिड़काव आपको किसी भी रूप में नहीं करना है। अगर होता है तो आपकी सरसों की फसल बर्बाद हो जाएगी, झुलस करके नष्ट हो जाएगी। लेकिन अगर आप छिड़काव करने में धैर्य दिखाते हैं, सावधानी बरतते हैं, तो आपकी फसल कुछ इस प्रकार से लहलहाती हुई दिखाई देगी, जिससे आपको गेहूँ के साथ साथ सरसों का भी अच्छा खासा उत्पादन मिल जाएगा। ऐसी स्थिति में जब आप गेहूँ के साथ साथ सरसों की फसल का भी उत्पादन चाह रहे हैं तो आपको दवा छिड़काव करते वक्त बहुत सारी सावधानियों का पालन करना होगा। सबसे पहली बात तो ये कि आप मशीन जो भी प्रयोग करेंगे उसे आप सबसे पहले अच्छी तरीके से धुल लेंगे, उसके बाद अपनी दवा का प्रयोग करेंगे, क्योंकि पूर्व में किसी किसान ने क्या छिड़काव कर रखा है आपको कुछ पता नहीं है। दूसरी बात, सरसों को बचाने के लिए आप पहली नजर सिर्फ clodinafop propargyl का ही छिड़काव करेंगे जितने भर में सरसों लगी हुई है। दूसरी नजर से आप Metsulfuron या 2,4-D मिला करके फिर आप छिड़काव करेंगे। अगर आपके खेत में सरसों, बकची, बथुआ, भांग, पालक जो कुछ लगी हुई है चौड़ी पत्ती के खरपतवार, तो आपको इनका प्रयोग करना है। अन्यथा मैंने आपको बता ही दिया कि आप सिर्फ clodinafop propargyl का ही प्रयोग कीजिएगा। हाँ, clodinafop propargyl की जगह पर दूसरी दवाएं हैं जिनका प्रयोग आप कर सकते हैं, वो हैं isoproturon और pinoxaden. इन दोनों के बारे में भी मैं आपको डिटेल में बता चुका हूं, तो आप वहां से देख सकते हैं। तीसरी सबसे जरूरी बात मैं आपको बता दूं कि अगर हवा चल रही है उस दिन आपको छिड़काव नहीं करना है। अगर आप छिड़काव कर भी रहे हैं तो आपको बहुत ध्यान रखना होगा, जिससे कि 2-4 d मिक्स या मेटसल्फुरान मिक्स दवाएं उड़ करके सरसों वाले खेत पर, सरसों वाली पंक्ति पर ना पड़े। अब मैं आपसे यही उम्मीद करता हूं कि आप इतना ध्यान देंगे, इतने धैर्य से छिड़काव कार्य करेंगे, जिससे आप गेहूं व सरसों का बेहतर उत्पादन प्राप्त करेंगे। बाकी मिलता हूं मैं आपको अगली वीडियो में और जानकारी के साथ। तब तक के लिए राम राम।
Subscribe and press the bell icon on the YouTube app to never miss an update.